Hello friends, legal and social awareness के इस एपिसोड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं KarimAhmad Siddiqui Advocate. साथियों, आज मैं ऑनरेबल allahabad highcourt के एक बहुत ही लेटेस्ट अभी 1 मार्च को एक जजमेंट आया है, Acquittal Judgement, और यह जजमेंट 498A और 304B IPC यानी क्रुएलिटी और डाउरी डेथ के मामले में आया है। उसी जजमेंट के बारे में बातचीत करने जा रहा हूं। यह मामला उत्तर प्रदेश के बलिया जिले का था। session court के द्वारा सजा कर दी गई थी। उस सजा के खिलाफ allahabad highcourt में अपील की गई थी। आज के इस जजमेंट में देखेंगे कि आरोप क्या लगाए गए थे एफआईआर में, किन सबूतों के आधार पर session court के द्वारा सजा की गई थी, और ऑनरेबल allahabad highcourt के समक्ष बहस के जो मुख्य पॉइंट्स थे, जो बिंदु थे, वो क्या थे, और दोषमुक्त का आदेश पारित करते हुए हाइकोर्ट के द्वारा कौन सी महत्वपूर्ण बात कही गई। इन सारी बातों के बारे में आज बातचीत करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, जुड़े रहे आखिर तक। देखते हैं कि पूरा मामला क्या था और फाइनली हाइकोर्ट के द्वारा किस तरीके का आदेश पारित किया गया। साथियों, सबसे पहले केस के फैक्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि केस के फैक्ट क्या थे। एक एफआईआर दर्ज कराई जाती है एक व्यक्ति के द्वारा, यह आरोप लगाते हुए कि एक साल पहले यानी 2016 में मैंने अपनी बेटी की शादी की थी। शादी के कुछ समय के बाद उसके पति, सास ससुर, जेठ जिठानी, इन तमाम लोगों के द्वारा डाउरी की डिमांड की जाने लगी। डाउरी की डिमांड को लेकर के उसको फिजिकली मेंटली टॉर्चर किया जाने लगा, उसके साथ गाली गलौज, मारपीट की घटनाएं कारित किए जाने लगी। और जब दहेज की मांग पूरी नहीं की गई, डाउरी की डिमांड को फुलफिल नहीं किया गया, तो मेरी बेटी को शादी के एक साल के अंदर ही यानी 2017 में ही पॉइजन दे करके उसको मार डाला। अननेचुरल डेथ हो गई उसकी। यह आरोप लगाते हुए section 498A IPC और section 304B IPC में एफआईआर दर्ज करा दी गई। 498A जो क्रुएलिटी का सेक्शन है और 304B जो डाउरी डेथ का सेक्शन है, एफआईआर दर्ज करा दी जाती है। एफआईआर पति, सास ससुर, जेठ और जिठानी इन तमाम लोगों के खिलाफ दर्ज कराई जाती है 498A 304B IPC में। एफआईआर दर्ज होने के बाद मामले का इन्वेस्टिगेशन होता है। इन्वेस्टिगेशन के बाद चार्जशीट आती है और ट्रायल चलता है। ट्रायल कोर्ट में प्रोसिक्यूशन के द्वारा कई गवाहों को पेश किया जाता है। इन्फॉर्मेंट जिस व्यक्ति की वो, अ, पुत्री थी जिसने सुसाइड किया था या जिसका पॉइजन दे करके हत्या करने का आरोप लगाया गया था, उसके बयान होते हैं, उसके और फैमिली मेंबर के बयान होते हैं, उसके भाई के बयान होते हैं, तमाम लोगों के बयान होते हैं। सभी प्रोसिक्यूशन द्वारा पेश किए गए गवाहों के बयानों का अच्छे से असेसमेंट करने के बाद, एनालिसिस करने के बाद, जो डिस्ट्रिक्ट एडिशनल सेशन जज की कोर्ट थी उसके द्वारा यह पाया जाता है कि इस मामले में पति दोषी है। सास और ससुर को एक्विटल यानी दोषमुक्त कर दिया जाता है और पति का कन्विक्शन यानी सजा कर दी जाती है। मैं यहाँ पे यह भी आपको बता दूं कि जेठ और जेठानी के नाम विवेचना के दौरान ही विवेचक महोदय के द्वारा निकाल दिए गए थे। उनके खिलाफ कोई सबूत इन्वेस्टिगेशन के दौरान नहीं पाया गया था, लिहाजा उनके खिलाफ क्लोजर रिपोर्ट लगा दी गई थी। एक बात मैं और आपको बता दूं कि ट्रायल शुरू होने से पहले जब चार्ज बनता है तो 498A, 304B IPC के साथ साथ 302 IPC में भी अल्टरनेट चार्ज बनता है, वैकल्पिक आरोप 302 में भी तय किया जाता है और दहेज प्रतिषेध अधिनियम अधिनियम की धारा 4 में भी चार्ज बनाया जाता है। जो कन्विक्शन होता है हस्बैंड को वो 498A IPC, 304B IPC और section 4 dowry prohibition act में कन्विक्शन होता है। अब इस कन्विक्शन आदेश के खिलाफ ऑनरेबल allahabad highcourt के समक्ष क्रिमिनल अपील दाखिल की जाती है। तो देख लेते हैं कि allahabad highcourt के समक्ष किस तरीके के आर्गुमेंट किया गया और फाइनली allahabad highcourt ने किस तरीके का जजमेंट दिया। साथियों, allahabad highcourt के समक्ष क्रिमिनल अपील में जो बहस के मुख्य बिंदु थे वह यह थे कि कोर्ट से पहले डाउरी को स्पेसिफिक रूप से डिस्क्लोज नहीं किया गया, डाउरी की डिमांड को ना तो एफआईआर में और ना 161 के स्टेटमेंट में। पहली बार स्टेटमेंट इन चीफ जो कोर्ट में रिकॉर्ड किया जाता है उसमें यह बात आई कि पचास हजार रुपया और एक मोटरसाइकिल की डिमांड की जा रही थी। कुछ विटनेस के द्वारा यह भी कहा गया कि शादी में मोटरसाइकिल दी थी लेकिन उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं थी, इसलिए दूसरी मोटरसाइकिल की मांग की जा रही थी। तो कोर्ट को यह देखना था कि क्या वाकई डिमांड की गई कि नहीं की गई, क्या उसकी मृत्यु के ठीक पहले डिमांड की गई और उस डिमांड को लेकर के उसके साथ शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित किया गया उस महिला को जिसने, जिसकी मृत्यु हुई थी, यानी सून बिफोर हर डेथ जो टॉर्चर की बात है वो टॉर्चर किया गया कि नहीं किया गया, और उसकी डेथ और डाउरी की डिमांड, इन दोनों में कनेक्शन है कि नहीं कनेक्शन है, इन सारी चीजों को देखना था। बचाव पक्ष यानी जिसने अपील फाइल की थी, हस्बैंड के अधिवक्ता के द्वारा बहस करते हुए कहा गया कि इससे पहले कभी भी डाउरी की डिमांड की बात नहीं आई है और ना ही इस तरीके की कोई रिटर्न में एप्लीकेशन कहीं पे दी गई है कि मेरी बेटी से डाउरी की डिमांड की जाती है और इस डिमांड को लेकर के उसे टॉर्चर किया जाता है। एक और जो महत्वपूर्ण तथ्य जो एविडेंस में आया था, प्रोसिक्यूशन विटनेसेस ने ही यह बात कही थी, लड़की के परिवार वालों ने, कि उसकी मृत्यु के कुछ समय पूर्व लड़की के ससुराल में किसी का बर्थडे था, उस बर्थडे के प्रोग्राम में फैमिली के तमाम लोगों को इनवाइट किया गया तो सारे लोग गए थे और हंसी खुशी बर्थडे का प्रोग्राम मनाने के बाद हम वापस घर आ गए थे। इस तरीके की जब एविडेंस आई तो इन तमाम एविडेंसेस को जब ऑनरेबल हाई कोर्ट के द्वारा एनालिसिस किया जाता है तो यह कहा जाता है कि महिला के मृत्यु के ठीक पहले उस महिला के घर वालों का, मायके वालों का ससुराल में आना, जन्मदिन का फंक्शन अटेंड करना, हंसी खुशी वापस चला जाना, इससे यह स्पष्ट होता है कि दोनों परिवारों के बीच में कॉर्डियल रिलेशन थे। हाँ दोस्तों, जो संबंध थे वो खुशगवार थे, यानी अच्छे संबंध थे, हेल्दी रिलेशन थे। अगर किसी तरीके का कोई मनमुटाव होता, कोई डिमांड होती, कोई टॉर्चर होता महिला के साथ, तो इस तरीके के कॉर्डियल रिलेशन ना होते। यह बात भी एविडेंस में आई थी कि जब हम बर्थडे का प्रोग्राम मनाने गए थे तो किसी तरीके की कोई बातचीत नहीं हुई थी। तो पहली बात तो कोर्ट इस नतीजे पे पहुंचती है कि दोनों परिवारों के बीच जो रिलेशन थे वो कॉर्डियल रिलेशन थे। दूसरी बात कोर्ट ये देखती है कि सून बिफोर हर डेथ जो टॉर्चर और जो डिमांड का फैक्ट नेसेसरी जो एलिमेंट है जो होना चाहिए डाउरी डेथ में, वो मिसिंग है। मृत्यु के ठीक पहले दहेज की मांग की गई और इस मांग को लेकर के उस महिला को प्रताड़ित किया गया, इस तरीके का कोई सबूत एविडेंस से नहीं निकल करके आया। कहीं पर कोई कंप्लेन किसी के द्वारा उस महिला के मायके वालों के द्वारा नहीं की गई जिससे यही कहा जा सके कि पहले से उससे डाउरी की डिमांड की जा रही थी। इस तरीके से कोर्ट इन तमाम बातों को देखने के बाद इस नतीजे पे पहुंचता है कि यहां पर जो 304 बी के लिए जो एसेंशियल इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए, जो आवश्यक तत्व होने चाहिए, अननेचुरल डेथ तो है लेकिन डेथ के ठीक पहले डाउरी की डिमांड हो वो एसेंशियल तत्व नहीं है। डाउरी की डिमांड को लेकर के टॉर्चर किया गया हो, असॉल्ट किया गया हो, इस तरीके का कोई एविडेंस नहीं है। तो सिर्फ अननेचुरल डेथ अकेले जो 113 बी एविडेंस एक्ट का जो प्रिजम्पशन अट्रैक्ट करता है उसके लिए पर्याप्त नहीं है। 113 बी एविडेंस एक्ट कहता है कि 7 साल के अंदर अगर महिला की मृत्यु हुई है तो ये प्रिज्यूम कर लिया जाएगा, शैल प्रिज्यूम कि डाउरी की वजह से डेथ हुई। लेकिन डाउरी डेथ के लिए दो तीन चीजें होना जरूरी है। अननेचुरल डेथ हो, डाउरी की डिमांड की गई हो मृत्यु से ठीक पहले, डाउरी की डिमांड को लेकर के टॉर्चर किया गया हो, डिमांड और उसकी मृत्यु के बीच में कनेक्शन होना चाहिए, तो वो कनेक्शन डिमांड और मृत्यु के बीच में एस्टेब्लिश नहीं हो पाया और ना ही असॉल्ट और टॉर्चर की बात एस्टेब्लिश हो पाई एविडेंस से। लिहाजा साथियों, ऑनरेबल allahabad highcourt के द्वारा जो पति को session court ने जो conviction का आदेश पारित किया था उसको निरस्त कर दिया जाता है, सेट असाइड कर दिया जाता है। अभी 1 मार्च 2023 को इस क्रिमिनल अपील में allahabad highcourt के द्वारा यह आदेश पारित किया गया।
तो यह थी एक महत्वपूर्ण जजमेंट के संबंध में जानकारी। ये जानकारी कैसी लगी आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, मैं समझता हूं कि अगर आपका कोई इस तरीके का मैट्रिमोनियल मामला चल रहा है या आप एडवोकेट हैं और आपने अभी प्रैक्टिस शुरू की है तो भी ये जानकारी आपके बहुत काम आएगी। रूलिंग के रूप में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। साथियों, वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें और अगर आप चैनल में नए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को हिट करके ऑल पे सेट कर दें। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में कानून की कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक कानून की विभिन्न तरीके की जानकारियों के लिए देखते रहें लीगल एंड सोशल awareness.